नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जहां वेरियस Competitive Exams के लिए हम आपके सेक्शंस जो हैं वो डिस्कस कर रहे हैं, वो भी डिटेल में। इंग्लिश, हिंदी, GK, मैथमेटिक्स या फिर Psychology कुछ भी हो गया, हर टॉपिक आपका डिटेल में डिस्कस किया जा रहा है। सेम एज इंग्लिश की वीडियो लेके आया हूँ आपके लिए। कॉपी पेन लीजिए और नोट डाउन करते चलिए। देखिए, इंग्लिश और हिंदी पे अब मेरा फोकस इसलिए है क्योंकि इंग्लिश और हिंदी जो है वो सबसे इजी स्कोरिंग सब्जेक्ट होते हैं। इनमें आप इजीली स्कोर कर सकते हैं, लेकिन ये सेम टाइम उतने ही नंबर मरवाते भी हैं अगर आप इनको थोड़ा सा केयरफुली नहीं करें तो। इनको थोड़ा सा केयरफुली करने पे इन पे पूरे के पूरे नंबर जो है वो लिए जा सकते हैं, फ्री के मार्क्स रहते हैं और यही नंबर जो है वो आपके मेरिट को डिसाइड करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर क्या है, देखिए, select the word which means exactly the same to the word beautiful. ठीक है, ये आपने देखना है कि वर्ड ऐसा कौन सा है जो ब्यूटीफुल की जो है वो आपको सेंस दे रहा है। तो ये है आपका, एक सेकंड रुकिए, ये थोड़ा सा गड़बड़ा गया। हाँ जी, तो देखिए ब्यूटीफुल आपको पता है कि ब्यूटीफुल होता है आपका खूबसूरत, तो ये आपका दे रहा है प्रेटी। ठीक है, प्रेटी जो है ये आपकी सेंस दे रहा है। साइनोनिम पूछा गया है तो प्रेटी जो है ब्यूटीफुल का synonym as as a synonym act कर रहा है। अगर हम जो है ब्यूटीफुल के और साइनोनिम्स की बात करें तो ये होता है एक अट्रैक्टिव आता है, A double T R A C T I V E लिख लीजिए, एक आता है आपका हैंडसम। अगर इसके एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम इसका आता है अगली। कई मेरे साथियों को यहाँ पे डी स्मार्ट दिख रहा होगा, नहीं, इसका एंटोनिम आता है ब्यूटीफुल का अगली। अगली ही होता है, डी स्मार्ट नहीं होता है। अगली आप करेंगे अगर पेपर में जो है आपको अगली ऑप्शन है। अगर अगली ऑप्शन नहीं होगा, डी स्मार्ट होगा साथ में नन ऑफ दीज होगा तो आप करेंगे नन ऑफ दीज, लेकिन डी स्मार्ट गलती से भी मत कर देना। अगला देखते हैं, select the word which means exactly the same to the word funny. Funny के बराबर का शब्द कौन सा है, तो ये है गाइज आपका ह्यूमरस। ठीक है, साइनोनिम फनी का, फनी का मतलब होता है मजाक वाला या मजाकिया या हास्यपद जिसको बोलते हैं, हास्यास्पद जिसको बोलते हैं, तो ह्यूमरस भी वही आता है। इसके अलावा इसका आता है कॉमिक भी बोलते हैं इसका साइनोनिम को, या फिर amusing, A M U S I N G. Amusing जो आपका वर्ड है ये बहुत कंफ्यूज करता है कि अम्यूजिंग का कई बार आपको पूछा जाता है कि अम्यूजिंग का साइनोनिम बताइए, तो अम्यूजिंग का होगा ह्यूमरस, फनी या कॉमिक, कुछ भी कर दीजिए। या फिर अम्यूजिंग का एंटोनिम पूछा जाए तो अम्यूजिंग का एंटोनिम आपका आ जाएगा सीरियस या फिर ट्रेजिक। ठीक है, सीरियस या ट्रेजिक आ जाएगा। जैसे फनी का अगर एंटोनिम्स की बात करें तो सीरियस और आपका क्या आ जाएगा tragic, T R A G I C, लिख लीजिए इसको ट्रेजिक। जिन मेरे साथियों ने पुरानी वीडियोस नहीं देखी हैं प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट के लिंक मिल जाएंगे, वहाँ पे हर एक सेक्शन की वीडियोस जो है मैंने डिटेल में डाल रखे हैं, आप उन वीडियोस को देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, select the nearest meaning for the idiom phrases for question number 33 to 37। आपको इडम फ्रेजेस के सही मीनिंग बताने हैं, तो आपके पास इडम दिया गया है, we should guard against our green eyed friends. Guys इन्होंने जो है यहाँ पे ये पेपर बहुत सिंपल दिया हुआ है, नहीं तो आपसे पूछा जाता है कि ग्रीन आइड का आप सीधा सा मीनिंग बताइए, तो यहाँ पे बताया है इन्होंने कि we should guard against our green eyed friends, तो इसका सीधा सा आंसर निकल के आ रहा है कि हमें जो है वो अपने धोखेबाज मित्रों से या जो आपके जो जलते हैं उनसे जो है सावधानी बरतनी चाहिए। तो इसका मतलब आता है ग्रीन आइड का जेलिस जो है वो इसका मतलब आता है, ठीक है। इसका हैंडसम, रिच या एंथुजियास्टिक जो है वो नहीं हो सकता, जेलिस जो है वो सही इस मायने में इसका आंसर आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर, he had a hair breadth escape from the accident. तो गाइज आपने यहीं से आइडिया लगाना है कि हेयर ब्रेड्थ क्या होता है, मतलब ब्रेड्थ मतलब मोटाई और हेयर बाल की मोटाई कितनी होती है, तो मतलब नैरो, नैरो एस्केप मतलब वो जो है वो एक्सीडेंट से बाल बाल बच गया, बाल बाल जो है वो बच गया, बाल बाल बचना हेयर ब्रेड्थ जो है इसको बोलते हैं, नैरो आ जाएगा। अगला देखते हैं, all his efforts ended in smoke. All his efforts ended in smoke. Ended in smoke का आपका मतलब आता है कि उसके जो है वो बिल्कुल वेस्ट हो गया, वैनिश हो गया, कम टू नथिंग, उसके सारे एफर्ट्स के ऊपर पानी फिर गया, मतलब उसको जो है लास्ट में कुछ भी हासिल नहीं हुआ, पानी फिरना जो है एंडेड इन स्मोक। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Ram decided to bury the hatchet. Bury the hatchet का मतलब होता है एंड अ क्वारल, और जो आपका किसी झगड़े का एंड करना, एंड बिकम फ्रेंडली, किसी झगड़े का एंड करने के बाद जो है दोस्त बन जाना, उसको बोलते हैं बरी द हैचेट, तो इसको बोलते हैं, इसका सही हो जाएगा टू मेक पीस, शांति जो है वो बनाना। देखिए इसका मीनिंग भी यही आ रहा है, बरी द हैचेट का मतलब क्या होता है कि आप जो झगड़ा खत्म कर रहे हैं और जो है फ्रेंड्स बन रहे हैं, दोस्त बन रहे हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Gopal is different student, he is often all at sea. तो गाइज ऑल एट सी का मतलब होता है कि unable to decide what to do, कि आपको पता ही नहीं है कि क्या करना है, कहाँ जाना है, आप टोटली कंफ्यूज्ड हैं, तो कंप्लीटली कंफ्यूज्ड इसका आ जाएगा ऑल एट सी, कि आपको जो है कुछ पता नहीं है कि what to do, unable to decide what to do, कि आपको करना क्या है, तो ऑप्शन नंबर ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। गाइस क्वेश्चंस को सिंपल मत समझिए, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है और बार बार आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। हो सकता है इस बार टेट में यही रिपीट हो जाए, JBT Entrance में जो वो यही रिपीट हो जाए। अगला देखते हैं, who said English, question number, question number जो थर्टी एट है वो मैं पढ़ रहा हूँ। Who said English is our major window on the modern world. तो गाइज ये बोला था आपके पंडित नेहरू जी ने कि इंग्लिश जो है वो हमारी मॉडर्न वर्ल्ड के लिए मेजर विंडो है, एज अ विंडो जो है वो काम करेगी थ्रू आउट द वर्ल्ड के लिए इंग्लिश लैंग्वेज। अगला क्वेश्चन देखते हैं, William Shakespeare was a great, ये थे आपके ड्रामेटिस्ट, ठीक है। विलियम शेक्सपियर राइटर थे, लेकिन राइटर से ज़्यादा इन्होंने ड्रामाज लिखे हुए हैं, तो ड्रामाटिस्ट जो है इनको सबसे बड़े ड्रामाटिस्ट के रूप में जो है वो जाना जाता है। ये आपके ड्रामाटिस्ट हैं सबसे बड़े। पोइट बाद में आएगा, पहले ड्रामाटिस्ट हैं, इन्होंने जो है बहुत सारे ड्रामास जो हैं वो लिखे हैं। अगला देखते हैं, आई फर्स्ट मेट, क्वेश्चन थोड़ा सा गड़बड़ा गया, देखिए, आई फर्स्ट मेट हिम, दोबारा देखिए, I first met him blank year ago. तो गाइस इसका आ जाएगा अ। देखिए इसका मैंने आपको बताया था कि ईयर, ईयर के साथ जो है आवाज़ कुछ अजीब सी आती है वाई की यहाँ पे, तो जब भी ईयर आएगा तो आपने एन की जगह जो है ए लगाना है, ये ध्यान रखिएगा कि I first met him a year ago, यहाँ पे आएगा आपका अ। जब भी ईयर आएगा तो ईयर के साथ ये आप पल्ले बांध लीजिए कि आपने जो है प्रपोजिशन या आर्टि-, आर्टिकल की बात कर रहे हैं तो आर्टिकल जो है आपने ए लगाना है, एन का यूज़ नहीं करना है। अगला देखते हैं, Question number 41, when is the boy about, sorry where is the boy about blank you were speaking. तो गाइज इसका मतलब, इसका सीधा सा आएगा हुम, हुज हु हिम जो है वो तीनों के तीनों रिजेक्टेड है। हुम इसका मतलब ये बनेगा कि वह लड़का कहाँ है जिसके बारे में जो है वो आप बात कर रहे थे या तुम बात कर रहे थे, तो इसका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए हुम। अगला क्वेश्चन देखते हैं, he hanged himself blank a piece of cloth. तो के साथ मतलब एक कपड़े के साथ बांधा ना, तो विद आ जाएगा, विद आएगा यहाँ पे कि उसने जो है अपने आप को जो है एक कपड़े के साथ जो है फांसी लगा ली, एक कपड़े के टुकड़े के साथ जो है फांसी लगा ली, तो विद आएगा यहाँ पे। अगला देखते हैं, she writes slowly blank neatly, यहाँ पे आएगा बट, वह धीरे लिखती है परंतु, ये किंतु परंतु बट का मतलब यही होता है, लेकिन, लेकिन या परंतु सुंदर लिखती है या साफ साफ सुथरा लिखती है, तो ऑप्शन नंबर डी। अगला ऑप्शन देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, साइनोनाइम ऑफ फिशी। तो गाइस फिशी आपका होता है संदिग्ध, ठीक है, ये संदेहात्मक, फिशी का मतलब होता है संदिग्ध या स्नेहात्मक, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। तो इसका आपने क्या करना है, साइनोनिम बताना है, तो सस्पिशियस यहाँ से सीधा ही हो जाएगा, फिश एक्वेटिक या वेल जो है वो नहीं आएगा। बात साइनोनिम की कर रहे हैं तो इतना सा दिमाग आप खुद लगाएंगे कि अगर फिशी बोला है तो ऐसा नहीं कि अपनी ये फैमिली या अपनी स्पीसीज की बात करेगा, फिश लिख लिया, एक्वाटिक या वेल लिख लिया, नहीं, ये कोई किसी और चीज़ की तरफ इशारा कर रहा है, तो चुपचाप से जो हटके ऑप्शन दिख रहा है उस पर जो है वो आपने टिक कर देना है। इसके अगर हम और साइनोनिम्स की बात करें तो इसके होते हैं सस्पिशियस के अलावा क्वेश्चनेबल, डाउटफुल या सस्पेक्ट। सस्पेक्ट की स्पेलिंग आपकी ये रहेगी, क्वेश्चनेबल आप लिख सकते हैं और डाउटफुल की स्पेलिंग भी आप लिख सकते हैं, या मैं लिख देता हूँ D O U B T F U, doubtful जो है वो ये स्पेलिंग आपकी रहती है। अगर इसके एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम्स इसके आ जाएंगे ओपन या फिर ऑनेस्ट। एंटोनिम लिख लीजिए, ओपन या फिर ऑनेस्ट जो है वो आपके फिशी की। ओपन का मतलब खुला या सबके सामने, और ऑनेस्ट का मतलब ईमानदार, और फिशी जो है वो आपका होता ही संदेहात्मक या जो सस्पिशियस है, जो आपका डाउटफुल है। अगला देखते हैं एंटोनिम ऑफ अडोर। अडोर का मतलब आपका आता है, पहले इसका मतलब समझना जरूरी है। अडोर का मतलब आता है बहुत ही पसंद करना या बहुत ही प्यार करना, बहुत ज़्यादा प्यार करना, ठीक है। तो इसका जो है वो आपका क्या आएगा, एंटोनिम पूछा है तो यहाँ पे आया बहुत पसंद करना, बहुत प्यार करना, इसका एंटोनिम आ गया डिसलाइक की, बिल्कुल भी पसंद नहीं करना। अगर इसके हम और जो आपका एंटोनिम है, एंटोनिम्स की बात करें तो एंटोनिम इसका डिसलाइक ही आता है, और अगर आपके जो है हेट, हेट भी आ जाएगा, लेकिन डिसलाइक जो है वो ज़्यादा वो होता है। अगर इसके हम वो करेंगे, एक और एंटोनिम देखेंगे तो इसका एंटोनिम एक और आएगा हेट आपका, ठीक है। अगर इसके हम वो करें साइनोनिम्स की बात करें तो साइनोनिम्स क्या आते हैं, लव अडोर के, या फिर cherish, C H E R I S H, cherish जो है वो इसका आता है। चेरिश या लव मैंने आपको बताया ये होता है, डिसलाइक और हेट जो है एंटोनिम आ जाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, the word oasis means. Guys बार बार ये पूछा जाता है ओआसिस का मतलब क्या होता है। ओआसिस होता है आपका a shady fertile place in desert. Desert में जो है वो आपका एक छोटी सी जगह, मरुद्यान जिसको बोलते हैं, जैसे हम एक छोटा सा बगीचा रख लीजिए कि शेडी फर्टाइल, डेजर्ट के बीच में जो आपका मरुस्थल है उसके बीच में एक बहुत ही उपजाऊ जो जगह होती है, छोटी सी जगह, वो एक फर्टाइल प्लेस जो होता है उसको जो है ओआसिस बोला जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस चीज़ को इसको ध्यान में रखिएगा। अ लायंस शेयर मीन्स, लायन का शेयर का मतलब क्या है? अ, उसका शेर व शायरी नहीं कर रहे हैं हम, या शेर है खुद, ये शेयर मतलब हिस्सा, शेयर का मतलब होता है हिस्सा। तो लायन के हिस्से का मतलब है कि लायन बड़ा होता है तो उसका हिस्सा भी बड़ा ही होगा, तो सीधे से option D, a big share of something. देखिए लायंस पीस ऑफ मीट या term used in share market और narrow escape from lions attack, ये सारी चीज़ों को नेगलेक्ट कर दीजिए। बिग शेयर ऑफ समथिंग की आपको पता है कि मान लीजिए आप यहाँ अगर ऐसे क्वेश्चन आपको आ जाते हैं, आपको नहीं पता चल रहा है, तो आप ऐसा आइडिया लगाइए, खुद को एक सिचुएशन में डालिए, देखिए कि मतलब जंगल के पाँच सात जानवर बैठे हैं, एक जानवर उन्होंने मार दिया है, तो क्या करेंगे कि लायन सबका राजा होता है तो वो सबसे ज़्यादा हिस्सा जो है खुद के लिए रखेगा, तो a big share of something जो है इसका खुद ब खुद आ जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 48 आपकी स्क्रीन के ऊपर। Close the window change into passive voice, कि क्लोज द विंडो आपने इसका क्या करना है, पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो गाइस ऐसे सेंटेंसेस जो हैं वो आप लेट से जो है स्टार्ट करेंगे। मैंने आपको वॉइस जो है वो डिटेल में करवाए हैं, आप एक्टिव पैसिव वॉइस आप क्या करिए, आप प्लेलिस्ट में जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इंग्लिश की प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, डायरेक्टली प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे एक्टिव पैसिव वॉइस की वीडियो 15-20 मिनट निकाल के देख लीजिए। अगर देख ली तो आपकी ज़िंदगी भर के लिए एक्टिव पैसिव वॉइस पक्के हो जाएंगे, टेंस पक्के हो जाएंगे। टेंस की वीडियोज़ भी वहाँ पे पड़ी हैं, आप ज़िंदगी में कभी भी टेंस से एक्टिव पैसिव वॉइस या नरेशन जो है वो नहीं भूलेंगे। मेरी रिक्वेस्ट है ज़रूर देखिए और उसको कॉपी पे नोट डाउन करिए, कॉपी पेन लेके नोट डाउन करिए, आपको जो है ज़रूर फायदा होगा। तो इसका हो जाएगा let the window be closed. देखिए लेट से स्टार्ट करते हैं और क्लोज द विंडो है तो लेट द विंडो और उसके बाद लगाते हैं हम बी। लेट के साथ जो है बी का यूज़ होता है और क्लोज, क्लोज की थ्री फॉर्म होती है, close closure, close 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 होती है, सॉरी क्लोज क्लोज क्लोज, इसकी जो है थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब जो है वो आएगी। ये हो गया, आपको पता है एक्टिव पैसिव वॉइस में थ्री फॉर्म ऑफ वर्ब्स का हम यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, question number 49, choose the correct sentence from the options given below. ठीक है, तो गाइज आपने जो है वो ये करेक्ट सेंटेंस चूज करना है। पहला है आपके पास he inform the matter to the police. तो गाइज मैटर जब भी किया जाता है तो इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाती, पुलिस को हम इन्फॉर्मेशन नहीं देते हैं। ही आस्क्ड, पूछ नहीं सकता, ये तो वैसे रिजेक्ट हो गया। ही रिपोर्टर ठीक लग रहा है। ही रिप्लाइड, रिप्लाइड का मतलब ही गलत होगा क्योंकि रिप्लाई तो पुलिस को कर नहीं सकता। पुलिस में हमेशा क्या लिखाते हैं हम, रिपोर्ट लिखाते हैं, ठीक है, रिपोर्ट लगाते हैं। तो he reported the matter to the police, उसने जो है जो भी घटना थी उसको पुलिस को रिपोर्ट कर दिया, उसकी पुलिस में रिपोर्ट लगा दी। तो इसके लिए पुलिस में जब भी हम कोई बात होगी तो रिपोर्टेड ही या रिपोर्ट आएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, who is known as the father of English drama. तो ग्रेटेस्ट ड्रामाटिस्ट जो हमने पूछा कि पीछे क्वेश्चन देखा था कि विलियम शेक्सपियर को कैसे क्या जाना जाता है ड्रामाटिस्ट के रूप में, तो विलियम शेक्सपियर को जो है चुपचाप से आप क्या करिए, इसके ऊपर टिक लगा दीजिए, इसको जो है लॉक कर दीजिए, लॉक कर दिया जाए, जी हाँ लॉक कर दिया जाए। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 आपकी स्क्रीन के ऊपर, who is the author of the guide. Guys इस क्वेश्चन को थोड़ा ध्यान से देखिएगा, बहुत ट्रिकी क्वेश्चन है। ये आपका इंग्लिश का क्वेश्चन है, पेडागॉजी का क्वेश्चन प्लस GK का क्वेश्चन भी आपके यहाँ से बनेंगे। द गाइड लिखी है आपने आपकी आर के नारायण ने, ठीक है, आर के नारायण ने गाइड लिखी option number C. R K Narayan की और बुक्स कौन कौन सी हैं, इनकी हैं मालगुड़ी का आदमखोर, मालगुड़ी का आदमखोर लिख लीजिए, माई डेज, माई डेज। इसके अलावा इन्होंने लिखी है फाइनेंशियल एक्सपर्ट, Financial, F I N A N C I A L, financial expert, E X P E R T, ये इनकी फेमस बुक्स हैं। खुशवंत सिंह की बात करें तो इन्होंने बहुत सारी बुक्स लिख रखी हैं। पहली है फेमस इनकी पांच हैं, लिख लीजिए। Train to Pakistan, train to Pakistan लिख लिया। दूसरा आ गया I shall never hear a nightingale, nightingale, I shall never hear a nightingale. तीसरा है the portrait of a lady, the portrait of a lady लिख लीजिए, the portrait of a lady, why I spotted the emergency, why I spotted the emergency. और फिफ्थ लिखिए Delhi a novel, D E L H I A N O V E L, Delhi a novel जो है, आई होप आपने जो है ये लिख लिया होगा। दोबारा से सुनिए, इसका पहला लिख लीजिए ट्रेन टू पाकिस्तान आ गया आपका। दूसरा है आपका train to Pakistan, I shall never hear a nightingale. उसके बाद आ गया आपका the portrait of a lady, उसके बाद आ गया आपका why I spotted the emergency, और लास्ट आ गया दिल्ली अ नोबल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, शरत चंद्रा ने कौन सी लिखी है? ये भी बहुत फेमस राइटर हुए हैं, इनकी एक फेमस कृति है। देखिए जो आपकी देवदास मूवी बनी है ना बॉलीवुड की, वो इन्होंने लिखी है स्टोरी। उन्नीस सौ सतारह में इन्होंने लिख दी थी देवदास, ठीक है। उसमें पारो का करेक्टर इनका बहुत फेमस हुआ था। और इसके अलावा इन्होंने लिखी है श्रीकांता और चरित्रहीन, श्रीकांता तथा चरित्रहीन जो है वो इन्होंने लिख रखी है। और जो आपके उदित नारायण है, आपको पता ही है प्लेबैक सिंगर हैं बॉलीवुड के। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अब माइम इज, गाइज माइम आपकी क्या है? माइम है आपकी in which characters tell a story by gestures, ठीक है। इसमें जो है वर्ड्स यूज़ नहीं किए जाते, ओनली एक्सप्रेशंस जो हैं वो आपके यूज़ किए जाते हैं। एक्सप्रेशन या गेस्चर्स जो हैं वो यूज़ किए जाते हैं, जिसमें जो है वो आपके स्टोरी जो है वो आपकी गेस्चर्स के थ्रू ही जो है टेल की मतलब बताई जाती है। इसमें नो वर्ड्स यूज़ होते हैं, जितने भी कैरेक्टर्स हैं वो स्टोरी आपके गेस्चर्स के थ्रू बताते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, money makes the mare go, ठीक है। Money makes the mare go आपकी प्रोवर्ब है, ऐसी प्रोवर्ब्स आपको आ जाती हैं, two and two makes four ऐसे आते हैं। A little knowledge is a dangerous thing, ये भी बहुत फेमस जो है वो आपकी प्रोवर्ब है, तो ये भी बार बार पूछी जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, he is not blank clever as his brother, guys से एज आ जाएगा, वह उतना चालाक नहीं है, वह अपने भाई की तरह या उतना चालाक नहीं है जितना उसका भाई है, एज आ जाएगा। अगला देखते हैं, you will win the first prize blank you work hard if, सीधा सीधा तुम्हें पहले ही पहला प्राइज जो है वो मिल सकता है, प्रथम पुरस्कार मिल सकता है यदि तुम क्या करो, मेहनत करो, वर्क हार्ड करो, कठिन मेहनत करो। तो इफ़ का मतलब होता है यदि, ऐसे आपको जो है वो रिलेट करना पड़ेगा। Hurry up blank you will be late, और इसका आ जाएगा हरी अप और यू विल बी लेट, जल्दी करो नहीं तो तुम जो है वो लेट हो जाओगे। I waited for him until he arrived, मैंने उसका तब तक इंतज़ार किया जब तक वो जो है वो आ नहीं गया, अनटिल ही अराइव्ड। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Select the word which is most opposite in meaning to the word active. तो गाइज एक्टिव का मतलब आपका होता है कि सक्रिय। तो एक्टिव के जो आपके अपोजिट एंटोनिम देखना है हमने, तो एंटोनिम आएगा आपका लेजी, ठीक है। एंटोनिम लेजी है, इसके अलावा और एंटोनिम होते हैं, एक इनएक्टिव आता है, एक लिस्टलेस आता है या इनर्ट आता है, पैसिव नहीं होगा। इनएक्टिव, लिस्टलेस या इनर्ट। अगर एक्टिव के साइनोनिम्स की बात करें तो साइनोनिम्स के आ जाएंगे mobile, energetic, operative, working, functional. Mobile, energetic, operative, working and functional. अगला क्वेश्चन देखते हैं। Select the word which is most opposite in meaning to the word word always. Always का मतलब होता है हमेशा, तो इसका हमने क्या करना है, एंटोनिम चूज करना है। हमेशा मतलब कभी नहीं, नेवर का मतलब होता है कभी नहीं। इसका अगर हम और वो करें, अगर कोई और एंटोनिम देखना हो तो और एंटोनिम इसका एक होगा सेल्डम, ठीक है, बहुत ही रेयर, सेल्डम होगा या फिर समटाइम्स होगा। सेल्डम जो है, अगर आपको कहीं सेल्डम दिख जाए, नेवर ना हो, तो सेल्डम पे आपने जो है वो टिक लगा देना। अगर इसके हम साइनोनिम्स की बात करें तो साइनोनिम्स के होते हैं एवरी टाइम या ऑल द टाइम, ऑलवेज के एवरी टाइम या ऑल द टाइम. तो ठीक है guys, thank you so much. आज की वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। आई होप आपके लिए वीडियो फ़ायदेमंद रहेगा, आपके काम का रहेगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर कीजिए। नए साथी चैनल पे जो है वो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा लीजिए। ठीक है guys, thank you so much अपना टाइम देने के लिए। कल दोबारा मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ, किसी नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, have a nice time.